तो धनदा यक्षिणी का मैंने जितना भी प्रयोग कराया है वो बहुत हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट रहा है। इसका अर्थ यह है कि अगर कोई साधक परेशान होके मेरे पास आता है और मैं उसको परेशानी को जांच के कि किस वजह से, अगर ग्रह की प्रॉब्लम है तो उसको कुछ उपाय बता दूंगा, लेकिन अगर बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जिसमें उसको अपनी जो संस्कार की गांठ है उसको गलानी ही पड़ेगा और कोई ऐसी देव या देवता की कुछ ऐसी साधना करनी पड़ेगी, उनका सपोर्ट लेना पड़ेगा, उसी के माध्यम से उसको धनार्जन होगा या उसके कर्ज मुक्ति होगी या उसके सोर्स खुलेंगे, तो मैं उसको धनदा यक्षिणी की साधना के लिए बोलता हूँ। आप कर रहे हैं, ठीक है। तो यक्ष और इस प्रकार के जो लोक के वासी हैं, जो योनि में, इस प्रकार योनि में यक्ष रह रहे हैं या यक्षिणियां रह रही हैं, वो तालाब के आसपास उनका, नीचे तालाब के आसपास उनका वो रहता है स्थान। तो आप देखते होंगे कि गांव में आज भी कभी कभार जैसे शादी हो जाती है तो गांव के तालाब के पास जाते हैं पूजन करने के लिए, वहां भोग देने के लिए, रखने के लिए, है ना। तो वो इसलिए होता है। तो आपको जो अभी बता रहा हूँ, इससे अपने अनुभव से आपको एक सबक मिलेगा कि जब भी आप कोई साधना करने जाएंगे, सिर्फ एक ही साधना नहीं, तो आपकी साधना में अड़चन आएगी। गुरु के पास जाएंगे तब भी अड़चन आएगी, साधना करने जाएंगे तब भी अड़चन जाएगी, ठीक है। तो आपको अपने मन को सबल बनाना है, अपनी संकल्प शक्ति को मजबूत बनाना है कि जो मुझे करना है वो करना है, ठीक है। तो जब संकल्प शक्ति मजबूत होगी तो ऑटोमेटिकली आपकी साधना मजबूत होगी और उसका फल जरूर मिलेगा। अब आपको क्या करना है, साधना में हमेशा जो नियम बताए गए हैं बैठने के, वो जरूर फॉलो करने हैं। भले ही साधना आप बेकार करें, जो लेकिन बैठने के नियम हैं, आसन है, भूत शुद्धि इत्यादि है, वो जरूर करें। और अगर साधना नहीं भी कर पा रहे हैं, लेकिन जो शुरुआती नियम आपके गुरु ने बताए हैं वो भी करके दस मिनट में उठ जाएं तो भी बहुत बल मिलता है। ये हमेशा ध्यान रखना, कोई भी साधना हो, चाहे ग्रहण हो, चाहे कुछ भी हो, ये जरूर करना।
एक छोटा सा पाँच दस मिनट का वीडियो बना रहा हूँ, और वो इसलिए है कि हमारा जो शिविर हो रहा है धनदा यक्षिणी का, उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी। ये जो आश्रम है, इस आश्रम का निर्माण उन सभी साधकों के लिए हुआ है जो गुरु सानिध्य में साधना करना चाहते हैं, अपनी साधना को सफल करना चाहते हैं। घर में रखे कोई साधना नहीं होती है। और ये आश्रम एकांत में, वीराने में, लखनऊ में इसलिए बनाया गया है कि प्रकृति के मध्य आप अपनी सभी साधना को सफलतापूर्वक सिद्ध कर सकें। अब इसमें बात आती है कि अगर हम धनदा यक्षिणी का शिविर लगा रहे हैं, तो जो हमने पूर्व में धनदा यक्षिणी के सारे शिविर लगाए हैं, तो उसमें बहुत सारे लोगों को सफलता भी मिली है।
और धनदा यक्षिणी का शिविर मैंने, आपने जैसे पोस्ट में देखा होगा, मैंने तीन चरण में लगाने के लिए बोला हुआ है। एक प्रथम चरण में जो शिविर लगेगा वो धनदा यक्षिणी के लगेंगे। उसके बाद दूसरा जो चरण होगा उसमें धनदा यक्षिणी के ही अघोर मार्ग की साधना होगी और उसके बाद तीसरा अघोर लक्ष्मी की साधना होगी। तो इसमें बीच में और भी बहुत सारी साधनाएं छोटी छोटी होंगी, जिसमें आ, कुछ ध्यान की विधियां हैं जो आपके अपने कचरों को निकालने के लिए बहुत सहायक होंगी। और उसके बाद अगर साधक और डीप जाना चाहता है उसके लिए हमें पूरी सुविधा रहेगी।